Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक क्रॉप Chemical Share की। क्रॉप Chemical Share समझ रहे हो, क्रॉप केमिकल जब भी आ जाता है यानी कि फर्टिलाइजर हो गए, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, ये सारी चीजें आती है। अंडर वैल्यूड क्यों है? क्योंकि अर्निंग के हिसाब से प्राइस कम है, यानी कि PE ratio. Long term investment मतलब बड़े टाइम फ्रेम पे। तो चलिए डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है और आपको हमेशा हम क्या कहते हैं एक्सरसाइज के लिए। देखिए प्राइस एक्शन की सीरीज को आप देख लोगे, समझ लोगे, बहुत सारी चीज़ें सीख लोगे, लेकिन एक्चुअल जो चीज़ें हैं जो आपके दिमाग में फिट बैठेंगी वो बैठेंगी प्रैक्टिस से। और प्रैक्टिस के लिए आपको दिए जाते हैं एक दो नहीं, दस नहीं, सौ नहीं, बल्कि पाँच हजार चार्ट्स एक महीने के अंदर। सिंपल प्रैक्टिस है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बस आपको हर दिन पचास स्टॉक उठाने हैं और पचास स्टॉक्स का आपने मंथली, वीकली, डेली और आवरली टाइम फ्रेम देखना है। और वो पचास स्टॉक कौन से होंगे जो सबसे ज़्यादा भागे हैं। तो ये तो होगी लॉन्ग साइड की अपॉर्चुनिटीज। और उसी तरीके से आपको वीकेंड पे वीकेंड वाले स्टॉक और उठाने हैं, फ्राइडे वाले और फिर वीकेंड वाले भी। और इसी तरीके से मंथ एंड में आपको मंथ एंड वाले स्टॉक और उठाने हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो आपके पास राउंड ऑफ करके मैं कहूँगा पाँच हज़ार के आसपास के स्टॉक की लिस्ट होगी, जिनको आप पाँच हज़ार चार्ट्स होंगे। स्टॉक तो आपके पास कम ही होंगे, बारह सौ तेरह सौ ही होंगे, लेकिन चार्ट्स जो है वो पाँच हज़ार के आसपास चले जाएंगे। तो अपने आप ही प्रैक्टिस है, रेगुलर प्रैक्टिस है, कंसिस्टेंसी है प्रैक्टिस के अंदर। और फिर आप देखोगे हाँ कहाँ पे किस तरीके की सिचुएशन बन रही है। लेकिन अगर आप शॉर्ट साइड की अपॉर्चुनिटीज के बारे में भी प्रैक्टिस करना चाहते हो तो भाई ठीक पाँच हज़ार जो काम हमने लॉन्ग के लिए किया वो पाँच हज़ार शॉर्ट के लिए डबल प्रैक्टिस हो गई। तो ये इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग के टाइम पे आपको थोड़ा सा मेहनत जरूर लगेगी, लेकिन धीरे धीरे करके आप देखोगे कि वो मेहनत जो है वो आपको जो जो टाइम है उन स्टॉक्स को देखने में वो कम लगने लग जाएगा। यानी कि डेली को पहले आपको एक या दो घंटा भी लग सकता है स्टार्टिंग में, लेकिन एक टाइम के बाद आपकी प्रैक्टिस ऐसी हो जाएगी कि वो आपको पंद्रह बीस मिनट में भी आपका काम हो जाएगा। अब ये देखिए जरा अनुपम रसायन को देखिए। ये अनुपम रसायन में जैसी double bottom kind of scenario बना था और ये स्टॉक हमारी रडार में मार्च में आया था। जल्दी नहीं देखिए, वीकली का डेली आवरली का साइकिल छह सौ चालीस से स्टार्ट हुआ था, हम आपके लिए लेके आए थे सात सौ चालीस पे। उम्मीद थी कि थोड़ा हॉल्ट दे आठ सौ चालीस पे, लेकिन ये स्टॉक ऐसा भागा कि इसने कुछ ही हफ्तों के अंदर पूरे टारगेट को ध्वस्त कर दिया। देखिए ये टारगेट जोन था, लिक्विडिटी जोन, और बहुत आसानी से पार कर लिया। और कहाँ ये सात सौ चालीस का दो, दो हफ्ते का कंसोलिडेशन, कहाँ ये देखिए सीधे ग्यारह सौ के लेवल पे। आपको यकीन नहीं है तो ये जरा ये स्टॉक का चार्ट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा। अनुपम रसायन ने जो मूव दिया बहुत ही खतरनाक मूव। देखिए सात सौ चालीस पे आपके सामने था और आज ये ग्यारह सौ के पार है। और उसी तरीके से अभी रिसेंटली हम आपके लिए लेके आए थे न्यूलैंड लैब, मार्च की स्टार्टिंग के ये वीडियो थे। देखिए मार्च की स्टार्टिंग के वीडियो से जरूर देखें। न्यूलैंड लैब बिल्कुल प्रोसेस को फॉलो करता हुआ आसमान पे पहुंच गया। देखिए ये है अनुपम रसायन और ये है न्यूलैंड लैब का वीकली चार्ट। आप देखिए कितनी आसानी से ये सब मार्च सीरीज के स्टॉक है। अगर आप देखोगे ये मार्च की हॉल्ट सीरीज थी और उसके बाद रैली आपको देखने को मिली। आज हम बात करने वाले हैं शारदा क्रॉप कैम की, यानी कि क्रॉप केमिकल वाला शेयर। आप देखोगे प्रॉफिट देखिए, रेवेन्यू किस तरीके से ग्रो किया, प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, नंबर्स आपको अमेजिंग लगेंगे, कोई कमी नहीं है, क्योंकि आप पी रेशियो देखिए मात्र चौदह के पी पे ट्रेड कर रहे हैं, चार हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, कंपनी के ऊपर कोई उधार भी नहीं है। ये शारदा क्रॉप कैम इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया? प्रॉफिट ग्रोथ और रेवेन्यू ग्रोथ तो बढ़िया है, लेकिन स्टॉक इतने कम उस पर क्यों है? देखिए अब स्टॉक इतने कम उस पर प्राइस पे क्यों है, तो हम देखेंगे चार्ट को। सबसे पहले आपके सामने रखते हैं मंथली चार्ट। मंथली चार्ट को जब आप देखोगे तो आपको लगेगा यार ये एक तो बहुत ही ज़बरदस्त रैली आई थी। देखिए इस तरीके के वॉल्यूम बहुत ही आकर्षित करते हैं आपको, क्या बहुत बड़े स्मार्ट मनी वाले लोगों को आकर्षित करते हैं ये वॉल्यूम। देखिए ये अपने आप में स्टॉक का साढ़े तीन सौ से सात सौ पार पहुंचना, यानी कि डबल से भी ऊपर पहुंचना, बहुत ही बेहतरीन वॉल्यूम के साथ। लेकिन उसके साथ अगर किसी को बाई करना है वो इसको जड़ पे फिर लेके आ गया। देखिए बिल्कुल जड़ पे लेके आ गया, अगर आप देखोगे तो बिल्कुल जड़ पे लेके आया, यानी कि जहां से ये वॉल्यूम बनना शुरू हुआ था, जिस कैंडल से, उसी कैंडल की जड़ पे ले आया, देख रहे हो, और वो भी गायब वॉल्यूम के साथ। तो ये अपने आप में मैं कहूँगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव है किसी और बड़े बायर के लिए। अगर ये यहाँ पे लेके आए, लेकिन उससे चलिए ये तो ठीक है, लेकिन उसके बाद जब ये कैंडल बनी, यानी कि ये कैंडल जब बनी, ये कैंडल कौन सी है, अक्टूबर नवंबर सीरीज में ही रैली आई थी। जैसे अभी आपने हमने आपको न्यूलैंड लैब का दिखाया था किस तरीके से अक्टूबर नवंबर में रैली आई, फिर आई करेक्शन, और उसके बाद पिछले पाँच महीने से ये करेक्शन चल रहा है, पाँच महीने से करेक्शन चल रहा है। तो अब अगला उम्मीद क्या है? ज़्यादा नहीं उम्मीद करेंगे, उम्मीद तो बस इतना ही करेंगे साढ़े सात सौ से ये जोन पे। तो आप देखिए अभी कहाँ पे हम पाँच सौ से भी कम के प्राइस पे, अगर डीप स्टॉप लॉस की बात करूँ तो ये हमारे पास रिस्क है। तो अभी अगला जोन क्या है हमारे पास, ये लेवल है ढाई सौ पॉइंट ऊपर है, इसे देखिए पाँच सौ है, वो साढ़े सात सौ है। तो आप यहाँ से यहाँ तक जाना और साथ में ये करेक्शन लो वॉल्यूम की होना अपने आप में बहुत कुछ बयां करता है। तो चलिए छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं शारदा क्रॉप कैम को कैसी सिचुएशन बन रही है। तो छोटे टाइम फ्रेम पे आपको वीकली चार्ट पे लेके चलते हैं। अब जरा वीकली चार्ट को देखिए, जैसे मैंने आपको कहा कि जहां से वो मूव जो है स्टार्ट हुआ था, यानी कि ये देखिए अब आप ये मूव का गैप ये देख रहे हो आप, ये मूव यहीं से स्टार्ट हुआ था, ये पूरा का पूरा सिचुएशन आप देखिए प्राइस कहाँ पे आ गया, जहां से स्टार्ट वहीं प्राइस। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट जैसे मैंने आपको कहा कि स्मार्ट मनी की पहचान किससे होती है, वॉल्यूम से। तो आप देख सकते हो बड़े वॉल्यूम वन टू थ्री, ये बड़ा वॉल्यूम। उसके बाद क्या है, ये पूरा का पूरा आप देखिए क्या है, म्यूटेड वॉल्यूम, गायब। तो आपको ये दिख रहा होगा कि वॉल्यूम गायब है। तो अब जो है और एक हायर लो का फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि इस जोन पे आराम से आपका बहुत ही बढ़िया सपोर्ट। तो स्टॉप लॉस आपके पास कितना है, 420 की रेंज। टारगेट जो है, जो मूव जो है वो कभी भी रैली ले सकता है। यहाँ से जोन करेंगे टारगेट। सबसे पहले तो मैं ये जहां से जो बड़ी कैंडल बनी है ना फॉल की डेली ये वीकली पे, ये जोन मार्क कर लीजिए सबसे पहले। उसके बाद फिर ये लिक्विडिटी जोन। अब मैंने क्यों ये मूव मार्क किया, क्योंकि यहीं से फॉल स्टार्ट हुआ था। अगर कोई यहाँ पे ऑलरेडी बाय करके बैठा हुआ होगा ना, वो सोचेगा कि यहाँ पे आए और मैं निकालूं, तो ये इंपॉर्टेंट जोन हमारे लिए हो जाता है। तो 480 से 680, 200 पॉइंट की रैली, स्टॉप लॉस देखिए कितना है, 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, तो रैली का कितना मूव पोटेंशियल आपको देखने को मिल रहा है। चलते हैं और छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं, ये तो वीकली है, अभी डेली पे देखते हैं कि साइकिल स्टार्ट हो रही है। साइकिल स्टार्ट हो गई तो बढ़िया अपॉर्चुनिटी। अब देखिए, अब आप वाह, अब ये इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछली साइकिल को अगर आप देखोगे तो बहुत कुछ बयां करते हैं। देखिए पिछली साइकिल को अगर आप देखोगे तो बहुत कुछ बयां करते हैं और शारदा क्रॉप कैम उसी तरह की दूसरी साइकिल बनाने को तैयार हो रही है। अगर आप देखोगे लेवल पार हुआ, ब्रेकआउट हुआ, कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद बड़ा धमाका। देखिए हमेशा हमेशा कोशिश यही करनी है कि अगर खरीद रहे हो किसी स्टॉक को तो जिस टाइम फ्रेम के हिसाब से आप देख रहे हो, समझ रहे हो, तो close to the moving average. ये नहीं कि मैं यहाँ पे बाय कर रहा हूँ जब देखिए मूविंग एवरेज से दूरी, इससे दूरी, इससे दूरी, देख रहे हो ना। ये नहीं कि मैं यहाँ पे बाय कर रहा हूँ कि इससे दूरी, इससे दूरी, देखिए कितनी दूर है साइकिल से। तो ये close to the moving average जब भी बाय करोगे, चाहे आप लॉन्ग साइड की बात करो, कभी आप शॉर्ट साइड की बात करो, क्या है ये close to the moving average, ये अपॉर्चुनिटी, ये लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी होती है। यहाँ पे क्या होता है, रिस्क बहुत कम। अगर आप, मैं कहूँगा चलिए शॉर्ट साइड की अगर कोई अपॉर्चुनिटी तो किसी और स्टॉक में आप कहे भाई ये तो पाँच सौ चालीस, पाँच सौ बीस के अराउंड का शॉर्ट है मेरा और स्टॉप लॉस मेरा बैठ रहा है 540 का, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी, आपने कहा वाह मजेदार। इसी तरीके से लॉन्ग साइड की बात होती है तो close to the moving average सबसे बढ़िया opportunity, low risk, high momentum और हाई प्रोबेबिलिटी। तो चलिए ये एक साइकिल की स्टार्टिंग शारदा क्रॉप कैम डिटेल में हमने बात करी, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। एग्जाम्पल के लिए हमने आपको अनुपम रसायन दिखाया और आपको न्यूलैंड लैब भी साथ में दिखाने की कोशिश करी कि कैसे ये मूव्स होते हैं, कैसे फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट आपको देखने को मिलता है। और उम्मीद करता हूँ कि इन वीडियोस के माध्यम से आप कुछ ना कुछ जरूर सीखते होंगे। तो इन वीडियोस को टिप्स, टिप्स या रिकमेंडेशन की तरह नहीं बल्कि लर्निंग की तरह जरूर लें, आपको ढेर सारी चीज़ें समझ में आएंगी और प्रैक्टिस जरूर करते रहें। और जब भी आपके पास टाइम होता है तो प्राइस एक्शन की सीरीज को जरूर देखते रहें क्योंकि बेस इसके अंदर है, बेस इसके अंदर है। रेगुलर वीडियोस में एग्जांपल्स आपको दिए जाते हैं, बेस को समझिए और प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.